आप देख रहे हैं जैभारत टीवी चुके हैं खटीमा शहर में भी बाड के पानी ने मुसीबत बढ़ा दी है यहां रोडवेजबस स्टेशन के पास मुक्या चौराहा पानी से लबालब हो चुका है इसके अलावा शहर की तमाम सड़कें भी पानी में डूब चुकी है खटीमा शहर के लगबग 80 फीजदी इलाके में बिजली और पानी का संकट गहरा गया है इस बीच हल्दी गाउं में बाड का पानी लोगों के घरों में घुसाया इस दोरान घर का सामान निकालने के दोरान दो युवक पानी में डूब गए और उनकी मौत हो गई सारता नदीमा आई बाड का असर यूपी में भी दिखाई दे रहा है पीली भीत में भी कई गाउं बाड की जद में है इस बीच उत्राकंड के सीम पुशकर सिंग धामी भी खटीमा पहुच गए है सीम ने बाड प्रभावित इलागों का हवाई और स्तली निरिक्षन किया है पुशासन ने खटीमा में अगले आदेश तक स्कूल कॉलेज बंद रखने के आदेश दिये है ब्यूर रिपोर्ट जैभारत टीवी